सुप्रभात बच्चों, आज हम सब मिलकर पढ़ने वाले हैं पाठ दो, जिसका शीर्षक है रंग बिरंगे नाखून। यह किस्सा राजा कृष्ण देव राय एवं तेनालीराम से संबंधित है। राजा कृष्ण देव राय दक्षिण भारत के विजयनगर प्रांत के सम्राट थे। तेनालीराम राजा कृष्ण देव राय के दरबारियों में एक विशेष स्थान रखते थे। आठ महत्वपूर्ण अधिकारियों में से तेनालीराम भी एक थे। ये महान विद्वान थे, बहुत बुद्धिमान थे एवं युद्ध नीतियों में भी निपुण थे। तेनालीराम ने अनेक बार राजा कृष्णदेव राय को अनेक मुसीबतों से बचाया था। आज का यह किस्सा रंग बिरंगे नाखून राजा कृष्णदेव राय की दरबार से संबंधित है। आइए मिलकर सुनते हैं। राजा कृष्णदेव राय पशु पक्षियों से बहुत प्यार करते थे। एक दिन एक बहेलिया उनके दरबार में आया। उसके पास पिंजरे में एक सुंदर, रंगीन और विचित्र किस्म का पक्षी था। वह राजा से बोला, महाराज, इस सुंदर और विचित्र पक्षी को मैंने कल जंगल से पकड़ा है। यह मीठा गाता है तथा तोते के समान बोल भी सकता है। यह मोर के समान नाच कर भी दिखा सकता है। मैं यहाँ आपके पास इस पक्षी को बेचने के लिए आया हूँ। राजा ने पक्षी को देखा और बोले, हाँ, देखने में तो यह पक्षी बहुत रंग बिरंगा और विचित्र है। तुम्हें इसके लिए उचित मूल्य दिया जाएगा। राजा ने बहेलिए को पचास स्वर्ण मुद्राएँ दी और उस पक्षी को अपने महल के बगीचे में रखवाने का आदेश दिया। तभी तेनालीराम को दाल में कुछ काला लगा। वह अपने स्थान से उठा और बोला, महाराज, मुझे नहीं लगता कि यह पक्षी वर्षा में मोर के समान नृत्य कर सकता है, बल्कि मुझे तो लगता है कि यह पक्षी कई महीनों से नहाया भी नहीं है। तेनालीराम की बात सुनकर बहेलिया डर गया और दुखी स्वर में राजा से बोला, महाराज, मैं एक निर्धन बहेलिया हूँ। पक्षियों को पकड़ना और बेचना मेरी आजीविका है। अतः मैं समझता हूँ कि पक्षियों के बारे में जानकारी पर बिना किसी प्रमाण के आरोप लगाना मुश्किल है।
यदि मैं निर्धन हूँ तो क्या तेनाली जी को मुझे झूठा कहने का अधिकार मिल गया है? बहेलिए की बात सुन महाराज भी तेनालीराम से अप्रसन्न होते हुए बोले, तेनालीराम, तुम्हें ऐसा कहना शोभा नहीं देता। तेनालीराम ने एक गिलास पानी पक्षी के पिंजरे में गिरा दिया। पक्षी गीला हो गया। पक्षी पर गिरा पानी रंगीन हो गया और उसका रंग हल्का भूरा हो गया। तेनालीराम बोला, महाराज, यह कोई विचित्र पक्षी नहीं है, बल्कि जंगली कबूतर है। तेनालीराम, तुम्हें कैसे पता लगा यह पक्षी रंगा गया है? महाराज आश्चर्यचकित होकर बोले, महाराज, बहेलिए के रंगीन नाखूनों से पक्षी पर लगे रंग तथा उसके नाखूनों का रंग एक समान है। अपनी पोल खुलते देख बहेलिया भागने का प्रयास करने लगा। सैनिकों ने उसे पकड़ लिया। तब राजा कृष्णदेव ने आदेश दिया, इसने हमारी आंखों में धूल झोंकने का प्रयास किया है। इस अपराध के लिए इसे जेल में डाल दिया जाए। तेनालीराम को पचास स्वर्ण मुद्राएं पुरस्कार के रूप में दे दी जाए। यह सुनते ही तेनालीराम की बाँछें खिल गईं।